Hello guys, welcome to YouTube channel website Hindi. आज की वीडियो में बात करूंगा राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर लिमिटेड के तहत आवेदन आमंत्रित किया गया है। यदि आप अपरेंटिस पोस्ट पर जाना चाहते हैं, ट्रेनिंग करना चाहते हैं, एलिजिबल है तो आसानी से ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर देखिए एरिया वाइज ट्रेनिंग दिया गया है। यदि आप ट्रेनिंग करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए। वहीं पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर पोस्ट नेम दिया हुआ है, यहाँ पर वैकेंसी डिटेल्स दिया हुआ है। नीचे स्क्रॉल करेंगे, इसी तरह से सारे ट्रेड यहाँ पर दिए हुए हैं। आप आसानी से एलिजिबल हैं तो ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वहीं योग्यता की बात करें तो आपकी उम्र न्यूनतम 18 वर्ष होना चाहिए। इसके साथ साथ आपको पर मंथ यहाँ पर देखिए अमाउंट दिए जाएंगे, जो कि योग्यता होगा, जो कि कैटेगरी होगी, उसके अनुसार यह पैसा दिया जाएगा। पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, नौ हज़ार रुपये। यहाँ पर देखिए पोस्टिंग ऑफ ट्रेनिंग दिया हुआ है, ट्रॉम्बे, मुंबई एंड थाल रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर दिया हुआ है। मोड ऑफ सिलेक्शन के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है, जो कि आप रीड कर सकते हैं। इन सभी का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जहाँ से क्लिक करके विजिट कर सकते हैं। यहाँ से देखिए रजिस्ट्रेशन ऑन पोर्टल दिया हुआ है, लिंक पर क्लिक करके आप विजिट कर सकते हैं। इन सभी को मैं होशियार वेबसाइट पर पब्लिश कर दिया हूं, जहां से क्लिक करके आप आसानी से ऑनलाइन कर पाएंगे। इसका लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जहां से आप आवेदन कर पाएंगे। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से लेकर रिक्ति विवरण तक दिया गया है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहां पर देखिए नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट दिया गया है, जो कि आप इस वेबसाइट पर विजिट कर पाएंगे। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए क्लिक here के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए अप्लाई करने के लिए पोजीशन सेलेक्ट करना है, आप अपने अनुसार सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन सेलेक्ट करता हूँ और एंटर बटन पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए सबसे पहले ईमेल मोस्ट इम्पोर्टेंट है, तो सबसे पहले ईमेल दर्ज करना है इस बॉक्स में। पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ से देखिए पर्सनल डिटेल्स टाइप करना है। यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ मिसेज मिस्टर, जो भी सेलेक्ट करना है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको फर्स्ट नेम टाइप करना है, मिडिल नेम टाइप करना है और लास्ट नेम टाइप करना है। यहाँ से डेट ऑफ बर्थ टाइप करना है, सबसे पहले वर्ष, मंथ और डेट। यहाँ पर फादर्स नेम दर्ज करें, जो भी फादर्स नेम है आप दर्ज करें। यहाँ पर मदर्स नेम दर्ज करें। जेंडर सेलेक्ट करें, यहाँ से मेल फीमेल जो भी हैं आप सेलेक्ट करें। मैरिटल स्टेटस है यहाँ से सेलेक्ट करें, मैरिड अनमैरिड सिंगल जो भी है सेलेक्ट करें। यहाँ से पैन कार्ड नंबर ज़रूरी है, तो यहाँ पर आप पैन कार्ड नंबर दर्ज करेंगे। यहाँ पर मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे। यहाँ से स्टेट सेलेक्ट करना है, जो भी स्टेट है आप सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि मैं बिहार सेलेक्ट किया हूँ। यहाँ से रिलीजन सेलेक्ट करेंगे, हिंदू मुस्लिम सिख जो भी है सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से कैटेगरी सेलेक्ट करना है, जो भी कैटेगरी है आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। कैटेगरी का स्टेटस यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, creamy layer non creamy layer यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। अगर फिजिकल है तो इस बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, नहीं है तो नो बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से नीचे स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस यहाँ पर दर्ज करेंगे, जैसे कि वर्तमान पता।
एड्रेस लाइन टू में भी दर्ज करेंगे। सिटी यहाँ पर दर्ज करेंगे, जो भी सिटी है आप दर्ज करेंगे। पिन कोड है आप दर्ज करेंगे। यहाँ से आपको स्टेट सेलेक्ट करना है। अगर आपका एड्रेस दोनों सेम है, जैसे कि कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस, तो यहाँ पर टिक करेंगे। परमानेंट एड्रेस सेम एज के बटन पर टिक करेंगे। यहाँ से बिलोंग टू क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि अदर में सेलेक्ट कर दिया हूँ। नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद एजुकेशनल डिटेल्स यहाँ पर दर्ज करेंगे, जैसे कि एसएससी यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पर यूनिवर्सिटी या बोर्ड का नाम दर्ज करना होगा। यहाँ पर देखिए ज्वाइनिंग ईयर सेलेक्ट करना है, जो भी है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर परसेंटेज दर्ज करेंगे, जो भी परसेंटेज होगा। यहाँ पर मोड ऑफ स्टडी सेलेक्ट करेंगे, रेगुलर। यहाँ पर देखिए एच एस सी यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर देखिए डिग्री नेम टाइप करेंगे। यहाँ पर बोर्ड का नाम दर्ज करेंगे, जो भी बोर्ड का नाम है आप दर्ज करें। यहाँ से डेट सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से month of passing year select करेंगे रिजल्ट का। यहाँ पर परसेंटेज दर्ज करेंगे, जो भी परसेंटेज होगा आप दर्ज करेंगे। यहाँ से मोड ऑफ स्टडी सेलेक्ट करेंगे। अदर डिटेल्स में यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, यस नो में जवाब देंगे। अप्रेंटिस रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर दर्ज करेंगे, है तो दर्ज करें, नहीं है तो इसी तरह से आप छोड़ सकते हैं। यहाँ पर देखिए फोटोग्राफ, सिग्नेचर एंड चालान कॉपी यहाँ पर अपलोड करना है, तो यहाँ से फ़ोटो अपलोड करेंगे। यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करेंगे। यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को टिक करेंगे। डिक्लेरेशन टिक करने के बाद यहाँ पर देखिए कैप्चा दर्ज करेंगे। यहाँ से सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से ओके बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए आवेदन फॉर्म का प्रीव्यू दिखाई दे दिया है। क्लिक here to print के बटन पर क्लिक करके इसको फ्यूचर रेफरेंस के लिए आप रख सकते हैं। यहाँ से मैं प्रिंट कर लेता हूँ। यहाँ से आप सेव बटन पर क्लिक करके आप सेव भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं सेव कर दिया हूँ। दोस्तों आज की वीडियो में अप्रेंटिस फॉर्म कैसे भरें के बारे में पूरा डिटेल्स बताया हूँ। पूरा प्रोसेस जानने के लिए इस वीडियो को देखिए। होशियार वेबसाइट का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप क्लिक करके विजिट कर सकते हैं। अगर आप हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो website hindi डॉट कॉम पर आर्टिकल लिखा गया है, आप आसानी से रीड आउट कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और website Hindi चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।